असलाम लेकुम वीवर्स कैसे हैं आप लोग आज आपको मॉडल ब्राइडल मिकप का पूरा डेमो में देंगी और यह हमारी दर्मा बेसिस जो के आप बहुत सरे लोग जानते भी होंगे और न्यू वीवर्स के लिए बता दूँँ कि यह दर्मा मिराकी में सिक्स कलर्ज है तू जो हैं वो हमारे कंसिलिंग कलर है फाइव और सिक्स आपने देखा मेरी मॉडल के डार्क सरकल भी है एक्नी भी है काफी पिग्मेंटेशन है इनके फेस पर आपको नज़र आ रही होगी और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूं डर्मा मिराकी फाइव न बेस को लेकर ट्राइबी कर रहे होंगे और इन्शालला अब आई होब के आपके सारे बेस के प्राव्लम सौल हो चुक्त होंगे यह मैं ड्राइब ब्रेश के साथ अप्लाई कर रही हूं और इन्शालला यह दिखिए इनके दुछ साट पर मैंने कवरिज किया और एक साट मैंने कवरिज नहीं थी और आप देखिए आपको वाज़ा फरक नजर आ रहा होगा और अभी मैंने इनको थोड़ा सा अपनी टोन से अप लेए एक वन लेवल अपने जाने के लिए मैं यूज कर रही हूं थ्री और टू को मैंने लाइट सा मिक्स करके लगाया और अभी हा आन नंबर जो है वो हम लोग फिर दिखाने के लिए हाई लाइटनी एरिया पर नगाते हैं आपने देखा के सवाई सिक्स कलर के आर्मोस्ट मैंने फाइव कलर इन में यूज किये अक्सर मेरे वीवर्स मिझे फॉन करते हैं और कहते हैं कोई एक नंबर बदा दे लेकिन लाम लस्टिंग, बहुत थिन बेस, 100% कवरिश और 100% हलाल प्रोडक्ट हैं में एम जे मिराकी की तमाम प्रोडक्स हलाल प्रोडक्स हैं और मिराकी लवर्स के लिए गुड नियूज ये है कि नेक्स्ट मन्स से जून से इंशालला हम वीपली दो से तीन प्रोडक्स की लाइ लाँचिंग करेंगे और 18 प्रोडक्स हम आपके लिए और ला रहे हैं और याद रखें कि आप लोग जब भी मेकप ब्रश से भी करें तो टैपिंग बहुत जरूरी है और ये कि मैं पफ यूज कर रहे हैं ये एम जे मिराकी की न्यू लाँचिंग प्रोडक्ट है ट्राइ लेकिन मैं आज इन पे अल्ली वन नमबर शेयर जो है वो यूज कर रही हूं ये हमारे वन और टू है ये लेकिन मैंने इसमें ज्यूज किया है वन नमबर और ड्राइफ फार्म में पफ की मदद से लगा रही हूं मैंने इसको खुले बरतन में एक निकाल लिया है आप तो आप ये पफ के साथ इक्वल कॉंटिटी में लगे और आप अच्छी तरह से अपनी बेस पर लगा सकें ये ज्यूज आप बेस पर लगाएंगे तो ये ट्रास्पेरन शेकल में चला जाता है जो आपकी नीचे बेस आपनी टोन जो बनाई हूई है ये उसमें कनवल्ट हो ज पेस्ट नहीं बनाना है और मेरी बिगनर्स के से सुसी तोरपा ये रिक्वेस्ट है कि जब भी आपको नीव प्रोडक्ट लें उसे तीन से चार दफा यूज क्या करें ताकि जब आपके हैंडलिंग उस पर आजए उसके बाद आप अपनी क्लाइंट्स पर यूज करें इस होगा और मैं और्डर के लिए एक दफा फिर नंबर रिपीट कर दूँ अगर आप मेरा की कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो आप 03230505612 पर कॉल करके अपना आडर बुक करा सकते हैं और ये मैं ट्राइंगल पफ लेकर उसके साथ टैपिंग कर रही हूं और ज देखने में शायद थोड़ा सा ये ठील हो कि ये ठीक बेस है हलना गैसा नहीं है बहुत किन पेस है और जून जू टाइम बुजड़ता जाता है ये और ज़्यादा नीट अंड क्लीन होती जाती है जैसा कि वाटरफूफ बेस जो मैंने पहले वीजियो सेंड किया उसमें आ एक्निटी और अभी है ये बहुत सुपर किसम का मेरा बहुत पसंदीडा प्रोड़क्ट क्योंकि एम जे मिराफिगा है कमपैक्ट पाउडर इसमें दो कलर्स हैं और उसको आप पेस पर लगाएं बहुत से लोग ये कह रहे थे कि एम जे आप एक ऐसी वीडियो डाउनलोड करें जिसमें अपलोड करें जिसमें आप कम्प्लीट अपनी ब्राइडल दिखाएं लेकि उसमें थोड़ा सा मॉडल मेकप का टच भी आना चाहिए तो मैंने इसमें ट्राइडिशनल और मॉडल दोनों चीजों को मिक्स करके इनका मेकप किया है और इसमें जो ड्रेस है वो नूर जहां डिजाइनर है नूर जहां के नाम से उनों ने ये ड्रेस डिजाइन किया है जो के आप तो वो लोग जो आपकी अमी के खालाओं के आप आपको बहुत पसंद आएगा और वो लोग जो इस तरह के ड्रेसिस बनवाना चाहते हो अपने प्राने लेंगे और प्राने सूट से कनवल्ट कराना चाहते हो वो मेरे नंबर पर या मैं डिस्कृपशन पे नंबर डानूंगी आप उस पर कॉल कर सकते हैं और यह है कंटोरिं करते हैं और मैं इंको लाइट कलर के साथ कर रही हूँ शायद कैमरा लाइट साथ थोड़ा साथ को दाग लिखाए लेकिन एक्टल यह रीयल में इतना लाइट नहीं था लाइट था कंटोरिंग एक एस फ्रेंड्स एक ऐसा काम है जिससे आप अपने काम को अपनी मैंने कंटोरिंग पर बहुत दफा कंप्लीट वीडियो डाली है आप मेरा चैनल ओपन करें और कंटोरिंग की वीडियो जरूर देखें आप लोंको बहुत गाइड लाइन मिलेगी और वो लोग जो इंट्रस्टिड हैं माडलिंग करने में वो चाते हैं को यूट्यूब के अब बनाओंगी और उनकी बहुत अच्छी वीडियो भी बनाओंगी वो फोटोग्राफर जो इंट्रस्टिड हो वो जो इंट्रस्टिड हो और जो ड्रस्ट ग्राइनर जो यूट्व पे आना चाते हों वो आ सकते हैं और ये वही सुपर डूपर हमारे एम जे मेराकी के ब रहा है और ये नमबर जिस पर आप बुकेंग राएंगे वो भी मैं डिस्क्रेप्शन में डाल दीए और ये दिखें नोस को हमने कंटोर कर लिया है और तैंक यू वेरी मच्च मैंने हमेशा से ये कुशिश किया है और आप लोगों ने इस चीज़ को एप्रिशेट किया कि मैंने कभी भी कभी कुछ आप से नहीं चुपाया मैं जो काम अपने सैलोंस पे करती हूं उसी तरह डिस्क्राइब करती हूं ताके आप लोग जिहाए मुझसे ज़एदा मेरी वीडियो से सीख सके और अपने काम को बढ़ा सके और अपनी दौाओं में प्सूसित दौर तो मुझे याद रखें और ये हैं मैट कलर जब तक भी बलाश शान में पहले मैट कलर नहीं करेंगे शाइन से कभी भी डारेक्ट आप बलाश शान ना लगाया करें उन्हें बहुत सारी वीडियो में ये बात रित्मीट कर चुकी हैं इसलिए कि जब भी आपने कुछ कलर हो तो आप मैट से काम करते हैं और जब ये देखेंगी मेरी कला है जो मौडल एंटी आइज में से पानी आ रहा है कि पहले मैंने लेंज लगाया थे जो एक्टेट कर रहे थे और मैंने इंको खत्म कर दिया अभी मैं आपके सामने लिखेंगे और पानी साफ करूंगी लेकि और इसका नमबर है जी 101 बहुत खुबसूरत फिंक शेड है इसे मैंकी चीक्स पर लगा रही हूं इसमें बहुत ही खुबसूरत कलर है आठ कलर है इसमें आई होब कि जब आप यूज करें आठ के आठ कलर आपके पास होंगे तकम उसकम आपको कोई प्राब्लम नहीं होगा और इसमें आप अपने फेस को अपने मेकप को जितना ग्लॉसी दिखाना चाहे आप लोग दिखा सकते हैं और इससे आप आइस मेकप भी कर सकते हैं इससे आप लगा सकते हैं इससे आप अपनी चाहें तो लिप्स्टिक में भी मिक्स कर सकते हैं इसमें बहुत सारे काम यह सारा नाम है इनका बहुत कॉपरेटिव माडल है और बुरे शूट में बहुत कॉपरेट किया और इंशा लगाला अन करीम में एनका फोटो शूट लिया आप लोगों से शेयर करूंगी और आज कुछ पिक्स जो के मेरे अपने सेल से लिए पिक्स है वो भी मैं आप लोगों क साथ शेयर करूंगी और अभी बारी आती है आईज मेकप की जैसा कि आपको पता है कि अंजे निराकी में 24 कलर्ज है और 24 कलर्ज में सबसे पहले नमबर है 18 18 एंड नमबर 1 इन दोनों को मैं मिक्स करूंगी और लगाऊंगी इनकी आईज के नीचे वाले पॉस्चिन पार इस प्रश को आप लाइट सावेट करके लगाएं जब भी लगाएं और इस सारे ब्रश आद की में इतने भी यूज करें और मैट कलर मैं जो भी काम करती हूं कले मैट कलर से शेडिंग करती हूं उसके बाद हाइलाइट करने के लिए इस बारे में जो भी लोगाएं नेर नमबर 11 देखर जो में इक डी क्रियेट कर ली है जो के मैरून कलर इसमें आ रहा है रैड्र रेंड मैरून इसको लाइट सा शेडिंग कर रही हूं मैं और इनर साइड पर आप सिल्वर कलर वो शिमर आइज को ब्रॉड दिखाने के लिए इनर साइड पर मैंने लगा लिया है और इसके बाद मैंने इनको मिक्स किया और अभी मैं रगाने लगी हूँ नमबर त्री जोके ब्राउंच और है और ब्लैक शेड हमारा ब्लैक केक लाइनर इन दोनों को मैंने मिक्स किया लेकिन इसमें मैंने बहुत लाइट साथ किया है अपने ब्रश को ज़एदा नहीं किया इसलिए अगर आप से ज़एदा वैट करेंगे तो सहथ आप पिर जो है कंटोर करना को इसको डिफिकल हो जाए इसलिए मैं इसको बहुत लाइट सा वैट किया है और अभी ट्राइब ब्रश लेकर इसको मैं मिक्स करूंगी और मिक्सिंग के लिए भी हमारे पस बहुत उब्सुरत से ब्रशिस हैं वो मैं भी आपके सामने यूज करती हूं आप देखेगा उसे कितनी अच्छी और हमेशा याद रहेए जेगा कि जब भी कि लिकब आ अच्छी अच्छी वगाह और बहुत नैसरल लगता है अभी मैं मर्जिं अच् lobby भर्श के साथ मर्च करूंगी आप देखेगा यह ब्रसट कई अच्छी इसको बोचे म्पर्श कि रिख यह हमने डस्ट आफ कर दिया है और आप मेरी फिंगर में एक वाइट कलर की रिंग देख रहे होंगे जो के प्लास्टिक रिंग है यह निक्सिंग के कलर लगाने के लिए जूज होती है और जब आप कोई इन कम्प्लीट कित और करते हैं तो इसके साथ हम आपको यह जिफ रह है और यह पहले नहीं था यह भी से सिस्टा शुरूव है और इसके प्यारी से रिंग रासर करने के लिए अपनी किट को आउडर करें ताकि हम इसके साथ आपको इडिफ पिज्वाएं और यह आइस के नीचे मैंने जेल लाइनर एम जे मिराकी का जेल लाइनर जो के नेक्स दूलन जो है अक्सर आइज में से पानी आ जाता है जिसके वरे से काफी टेंशन बनती थी तो हम ने जेल लाइनर दो कलर में लाउंच करेंगे इन्शाला ताला जो कि मैं काफी एससे पहले यूज करके सब एक्सपेरिमेंट इस पर कर चुकी हो ब्लैक एंड ब्राउन कलर ह पारराई के लिए मैंने यूज किया जिरो नमबर ब्रश रोल अर्म घोलडन और सिल्वर यह आपकी किट में लाजमी होने चाहिए यह मारी बहुत सी जोगों पर यूज ओते हैं हमारे हाईलाइटिंग में यूज होते हैं हमारे आएस के इनर कॉर्णर पर यूज ओते हैं ह क्योंके पहले हमाई आज से दस कलर थे लेकिन अभी हम सरफ गोल्ड और सिल्वर जो है वह ज्यादा जूज कर रहे है और इस के इनर साइड पर में लगा लूँगी यह इसमें थोड़ा सा वीडियो में पहले लगाया था और यह इसलिए है कि आप आइस को बड़ा दिखा सके और आप भी जब मेकप करें लिए थोड़े स्ट्रेश कर लें बाहर की साइड पर आइस को आउटर साइड पर तो दुखें लाइट सा जैसे मैंने फिंगर आपके स्ट्रेश कर लिया है और इस सापनी आइस को और यह है हमारा गिलिटर जो कि सेवन कलर्स में है और यह मैं के साथ मल्टी शेड है हमेशा याद रखें कि पानी लगाकर ब्रश के साथ मैंने कलर निकाला लेकिन जब मैं एप्लिकेशन इसकी कर लूँगी उसके बाद मैं अपने ब्रश की उपर एम ये मिराटी का लाइनर सिलर का एक ड्रॉप लगाकर इसको टैप कर दूँगी यह नहीं पर फिक्स हो जाएगा कोई भी इसका ग्रेन आपके आई ब्रोस की उपर ड्रॉप नहीं होगा याद रखिए का लाइनर सिलर बाद में टैप करने के लिए मैं यूज करूँगी लेकिन पहले मैंने जब उस जौर में से निकाला है तो मैंने अपना ब्रश पानी लग अपनी सॉप्रिट एरिया पर और जिनों जिन फ्रैंज में अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब करें और साब लगे वे बेल आइकोन को जुरूर प्रैस करें ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए तो फॉरल से पहले आपको मिले और आप अपन प्रैंस साथ भी लिंक जुरूर शेयर करें ताकि सब्सक्राइब ज़्यादा लोग इस वीडियो से फाइडा उठा सकें और यह दिखें मैं एक डॉप लाइनर सिलर का लगा रही हो और इसको मैं टैप कर दूंगी आइस क्यूपर और अबर कि हमारी आइस में एक तो मेराकी की तरफ से लांच कर रहे हैं अपने आई लैश ब्लू बहुत से लोगों का बहुत सी विटेशन का बहुत सी घर बैठी मेरी बहनों का यह प्रॉब्रम था कोई भी अच्छा गिलू नहीं मिलता यह देखें मैं लैश इस पर क्यों लगा के थोड़ देख चोड़ा और अगर आपके पास यह तो आप टूजर की मजब से आप बिलकुल अपनी पहले लगी हुई लैश हैं बिलकुल इसके करीब रखे आप इसके उपर जब लगाएंगी यह अपना अच्छा ग्लू है तो यह फोर इटोर पर आपको लैश पेस्ट हो जाएंगी और यह भी ल पहले हके लेकिन पहले आपके जो हैं बुगिं करा लें तो उससे आपको 10% हार्चीज में आफ मिलेगा जैसा कि आपको पता है कि में हमेशा तलाश मेरे तुछ दुनिया में जाती हूं जिस मुलब में भी जाओं मेरी कोश्च चोछ चोती है कि मैं आपने स्टूडर्स के लिए अपने जीटेशन धेनों के लिए और अपने बिगनर्स अपने सीनर अपने जीनर्स के लिए अच्छी च्छी प्रोड़क्त लाओं और इंशालला प्राइमर कलर कॉस्मेटिक्स और लैशे और बहुत कुछ आ रहा है निराती में जो कि आपकी बहुत सर्फ प्रॉब इसान सॉल्फ करेगा और दो तरह के हमारे बियूल भी आ रहे हैं यह ब्राउन शेयर्ट है जो में आई ब्रोड़ में लगा रही है और आई ब्रोड़ में मैंने ब्लैक लिए ब्राउन लगाया बिल्के ब्राउन लगाया जिसका नमबर 3 है अगर बहुत केस्ट हैवी किसी काज़ेद मिसी कलर से कंटोरिंग भी करती होती हूँ और ब्लैक के एक लाइनर हमारा मेरा की का है मैंने वो अपलाई किया है सोरी फ्रेंड्स उसमें उसकी वीडियो नहीं बन सकती किसी और मैं इंशालला मैं आक से वीडियो भी आप से किसी और बन सकता हुी है किसी और किसी और किसी और बन सकता है वुआ झाल झाल झाल